आज एक बहुत इम्पॉर्टेंट बट इंटरेस्टिंग लेक्चर आपको देने वाला हूँ और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर आदमी को मालूम होना चाहिए उसका Pulse कैसे चेक करते हैं। आपने देखा कभी डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर हाथ पकड़ते हैं, यहाँ पे पकड़ता है और ऐसे करके चेक करता है, घड़ी देखता रहता है। आपको मालूम है वो क्या कर रहा है? वो Pulse चेक कर रहा है। तो Pulse कैसे चेक करना चाहिए? मैंने देखा आदमी को पूछता Pulse कितना, सर मैं तो जानता नहीं। अरे कैसे नहीं जानते हो, Pulse देखना कौन सी बड़ी बात है, Pulse देखना सीखो। आदमी बोलता है सर कैसे करना होता है? मैं बोला मैं आपको बताता हूँ Pulse को चेक कैसे करना है, बहुत सिंपल है। देखिए ये हाथ है ना, ये हाथ में जहाँ पे रिस्ट है, जहाँ पे घड़ी हम बांधते हैं, देखिए घड़ी बांधा हुआ है, घड़ी जहाँ बांधते बीचों बीच आइए और इससे आधा इंच अंगूठे की तरफ आ जाइए और दो उंगली लेके यहाँ पे दबाइए और देखिए बीप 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 कर रहा है। इसका मतलब क्या, Pulse चल रहा है। हार्ट एक बार पंप करता है एक बीप होता है, एक बार पंप करता है एक बार एक बार बीप होती है। तो जितने बार हार्ट पंप करेगा उतना बार Pulse आएगा। तो आप Pulse ये यूजुअली चेक, इजीली चेक कर सकते हैं। ये इस हाथ पे भी कर सकते हैं, इस हाथ पे भी कर सकते हैं, बहुत सिंपल सी है। दो उंगली को आप ये अंगु, ये इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर दोनों को बराबर कर लीजिए और ये घड़ी जहाँ बांधते हैं वहाँ पे लगाइए और आधा इंच उधर हट जाइए, एक सेंटीमीटर अंगूठे की तरफ शिफ्ट करिए और थोड़ा सा आगे पीछे करेंगे तो आपको Pulse दिखना लग जाएगा, Pulse आपको फील होने लग जाएगा। तो Pulse काउंट करने का क्या रूल है, एक मिनट तक घड़ी देख के एक मिनट तक काउंट कीजिए। नॉर्मल कितना होता है, क्योंकि नॉर्मल तो सत्तर के आसपास होता है, सत्तर बहत्तर, और पचास से नब्बे तक हम लोग नॉर्मल मानते हैं। पचास से नब्बे तक एकदम नॉर्मल Pulse है। तो कभी भी कोई डॉक्टर, कोई भी आदमी आपको पूछे सर आपका Pulse कितना, बोला सर अभी गिन के बताता हूँ। तो याद रखिएगा Pulse देखना कोई डिफिकल्ट बात नहीं है, कोई भी आदमी एक मिनट में अपना Pulse को चेक कर सकता है। तो आप अपना Pulse चेक करिए, ऐसा नहीं कि हाँ पाँच सेकंड किया और बारह से मल्टीप्लाई किया, नहीं नहीं, अरे टाइम दीजिए यार, आधा मिनट तो मिनिमम देखना है, एक मिनट देखेंगे तो सबसे बढ़िया है। तो आप अपना Pulse ज़रूर अभी अभी का भी अभी काउंट कीजिए और देखिए आपका Pulse कितना, अगर नॉर्मल है या नहीं है। अगर ज़्यादा है नब्बे से तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और पचास से कम है तो डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। Pulse ज़्यादा को बोलते हैं टैकीकार्डिया और पचास से कम होता है तो बोलते हैं ब्रैडीकार्डिया। Pulse में एक चीज़ और आपको याद होना चाहिए, आप देखेंगे कभी-कभी इरेगुलर Pulse है। नॉर्मली तो हार्ट एक दो तीन चार करता है, कभी-कभी एक मिस कर जाता है और वो आप अगर Pulse को बहुत अच्छे से ध्यान से देखेंगे तो मिसिंग आपको पता चलने लग जाता है। Pulse अगर मिस कर रहा है तो याद रखिएगा पेसमेकर का केस है, और अगर Pulse बहुत स्लो है तब भी पेसमेकर का केस है, और Pulse बहुत ज़्यादा है तो भी पेसमेकर की केस है। तो याद रखिएगा Pulse आपको चेक करना चाहिए। अब आजकल कोविड में भी Pulse बहुत बड़ा बढ़ जाता है। अच्छा आपको एक बात बता दूं, जब हम मेहनत करते हैं, जब हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तब भी हमारा Pulse बढ़ता है। टीएमटी में Pulse बढ़ता है, और कभी सांस फूल जाती है तब भी Pulse बढ़ता है। तो याद रखिएगा, Pulse जब भी चेक करेंगे आदमी रेस्ट में होना चाहिए, कम से कम पाँच मिनट वो रेस्ट में बैठे, फिर उसका एक्चुअल Pulse पता चलता है। तो Pulse आप ज़रूर हर दिन चेक कर सकते हैं और अपना Pulse मालूम होना चाहिए। और कोई हार्ट का पेशेंट है, कोई ब्लड प्रेशर का पेशेंट है, Pulse ज़रूर। आजकल एक आ गई है, आपको मालूम है, Pulse ऑक्सीमीटर, उससे भी Pulse चेक किया जा सकता है, पर उतना भरोसा नहीं कर सकते उस पर। वो तीन सेकेंड के लिए Pulse चेक करता है और उसको बीस से मल्टीप्लाई कर देता है। तो अगर तीन के जगह चार देख लिया तो वो एक अस्सी दिखा देगा, और तीन के जगह दो देख लिया तो साठ दिखा देगा। तो तीस चालीस बीस का डिफरेंस कर सकता है Pulse ऑक्सीमीटर। तो आप अपने पे भरोसा करिए, अपना Pulse ज़रूर देखिए, और जो भी Pulse देखना नहीं आता उनको ज़रूर सिखाइए। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर आदमी को अपना Pulse देखना आना चाहिए। और एक दिन मैं आपको बताऊंगा ब्लड प्रेशर कैसे चेक किया जा सकता है, वो भी आपको ट्रेनिंग लेना पड़ेगा। और ये वीडियो आप ज़रूर लोगों से शेयर करिए और जो भी Pulse देख नहीं पाता है उनको Pulse देखने में मदद करिए। Thank you very much. आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं doctor Bimal Chhajer, SAAOL Heart Center का फाउंडर और डायरेक्टर हूँ। Thank you so much.